Assalamu alaikum students, इस video में हम chapter 2 की exercise 2.6 जो के chain rule के बारे में उसके 1 to 40 questions करेंगे chain rule कब use होता है, जब आपके पास function जो है वो composition की form में गिवान हो, ठीक है इन एक function के अंदर दूसरा function के बान होता है, इस तरह sin x है तो ये एक function है लेकिन अगर आपके पास आजाता है sin x to the power 3 या 2x to the power 3 इसी तरह अगर आपके पास square root x आजाए तो ये एक function है, लेकिन अगर आपके पास आजाए square root x 2x square plus 1 square root x तो ये function x square root का हो जाता है और ये उसके अंदर अलगसे function है इस तरह के derivatives को calculate करने के लिए हम क्या करते है, chain low use करते है और ये इंसाइड वाला है इसको हम u as a g of x कहे देते हैं, अलगसे function कहे देते हैं और बाहर वाले को, square root वाले को हम f of f of g of x कहे देते हैं, f of g of x तो अगर आपके पास ही situation हो कि y is equal to f of g of x और इंसाइड वाले को आपने यू कह दिया हो, तो तब chain rule कहता है कि आप इस function जो original function है, y उसका derivative कैसा नहीं कहाँ सकते है, with respect to x is by taking the derivative of y with respect to u, तो हमने g of x को क्या कहा हुआ है, u कहा हुआ है, तो आपके पास ही आजाता है, तो आप dy by du find करें, differentiate करें y को with respect to u, और u को differentiate करें with respect to x, और उन दोनों को multiply कर दें, तो आपके पास dy by dx, derivative आ जाएगा function का with respect to x, और दूसरे तरीके से अगर इसी चीज़ को हमने लिखना हो, उसका derivative को, हम क्या कह सकते हैं कि, जो आपके पास function है, पहले आप उसका derivative ले, ठीक है, और पिर जो function के inside जो function है, उसका derivative साथ है, multiply कर दें, ठीक है, पर इसस आपके पास था, sin 2x, यह हमने इसका derivative लेना है, तो हो बन जाएगा, sin का derivative क्या होता है, यह पूरा function है, sin 2x, sin का derivative का होता है, cos 2x, और अब इसके inside वाला function क्वान सा है, वो यह है, g of x, तो हम इसका derivative साथ multiply कर देते हैं, तो 2x का derivative साथ multiply कर दो, इसका derivative क्याता है, 2, यह बन जाएगा, 2, cos 2x, ठीक है, यह generally, इस वाले method से हम करते हैं, अगर इसी चीज़ को हमने, इस वाले method से करना हो, तो हम कहते हैं कि, u is 2x, ठीक है, जो कि g of x है, तो y हमारे पास क्या है, y is equal to, y हमें given a sin 2x, इसमें से inside वाले का हमने u कह दिया, अब इस inside वाले की जगा पे, अगर हम इसकी value u put कर दे, तो y बन जाएगा sin u, तो हमने क्या करना है, कि y को differentiate करना है, with respect to u, जो बन जाएगा, cos u, और x को u को बन जाएगा, with respect to x, जो बन जाएगा, अब फर्मूले के मताबिक, इसकी जगा पे इसकी value लिखते हैं, which is, cos u, इसकी जगा पे इसकी value लिखते हैं, which is 2, so that becomes 2, cos u, और u की value हमें already पता ही है, इसको replace कर देंगे, तो 2, cos 2x, अब दोनों तरीकों से कर सकते हैं, जो भी आपको, simple लगी आप उससे कर देजाएगा, अच्छा, आप questions हैं कि आपके पास f prime at 0 given है, g at 0 given है, g prime at 0 given है, आपने f o g का prime find करना है, at 0, f o g का हमने अलरी, यहाँ पे किया हुए, इसको हम कैसे लिखते हैं, f o g prime means कि आप f prime of g of x ले रें और उसके साथ multiply कर दें, inside वाले का derivator, inside में कहें g of x तो उसका derivator, अब x के जगा पे 0 put कर दें, हर जगा पे जहाँ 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 x है, इसकी value हमें given है, 3, और इस g of x की value क्या है, g of 0 की value 0 है, तो इसके जगा पे 0 लिख दिया, अब f prime of 0 की value भी हमें given है, which is 2, तो आप put कर दें सारी values और calculate कर दें, question 2 में again, आपको at 9, f prime at 9 given है, g at 2 given है, g prime at 2 given है, और हमने g at 2 find करना है, ठीक है, अब देखें, सबसे पहले तो f o g prime at x क्या होगा, g prime, f prime at g of x, तो साथ multiply करेंगे g prime at x, x हमारे पास क्या है, 2, जब x को हमने 2 put कर दी है, सब यहां से, x की जगा पे यह, इसकी value हमें given है, 9 है, इसकी value हमें given है, minus 3 है, अब f prime at 9 जो है, वोगे f 5 है, आफ विली spot कर देंगे, get the answer, question 3 में आपको f of x दिया होए, g of x भी दिया होए, आपने f o g of x और उसका prime, find out करना है, f o g of f आपको अलर्ड़ी आता होगा, f o g of x जो है, उसका हम लिखते हैं, f के अंदर हम, g of x लिखते हैं, ठीके, f के अंदर, x की जगह पे, g of x लिख दिया, अब g of x की value का है, 2x minus 3, तो देखें, यह हमने लिख दिया, g of x की value, अब f of x में x की जगह पे, 2x minus 3 है, तो इस function में x की जगह पे, 2x minus 3 लिख देंगे, तो यह हमारे पास f o g आ जाएगा, so that's why, f o g is this, अब इसका derivative देंगे, सबसे पहले इसका derivative, power front पे आ जाएगा, power में से एक minus हो गया, और फिर inside वाले का derivative multifircle पे, तो 2x minus 3 का derivative का आता है, 2, इसको simplify कर देंगे, इसी तरह, g of f जो है वो, g के अंदर f of x, g के अंदर f of x की जी का है, x power 5, अब इसमें x की जगह पे आपने क्या पूट करना है, x to the power 5, so 2 times x की जगह पे, x to the power 5, और minus 3 as it is आ गया, अब इसका derivative देंगे, इसका जाएगा, इसका जाएगा, इसका derivative 5 into 2, so 2 as it is 5 front as a coefficient power में से, minus कर दिया, ठीक है, so that gives us 10 x to the power, 4, ठीक है, ठीक है, next, again, f of x के बने, g of x के बने, हमने f of g find करना है, फिर इसका derivative, g of f find करना है, फिर इसका derivative, इसका derivative, I hope की you can find f of g, f into g of x, f के अंदर g of x पूट कर दे, 4 plus, cos x, अब function f में x की जगह पे आप, क्या पूट करेंगे, 4 plus, cos x तरही हो गया, है, इसका derivative लेते हैं, तो, usually जब आपको square root के बना हो, ठीक है, और आपने इसका derivative लेना हो, that becomes, 1 divided by square root x, 1 divided by, sorry, 2 times square root x, ठीक है, वो कैसे, x to the power, ये 1 over 2 होता है, जब हम इसका derivative लेते हैं, तो, 1 over 2 front पे as a coefficient multiply आता है, और power में से 1 minus कर देते हैं, that gives us, minus 1 over 2, जब इसको नीचे लेके जाते हैं, तो positive होता है, तो, जब भी आपके पास square root में function given हो, तो, उसका abstraitor है, इस तरह लिख सकते हैं, अगर ये function x के इलावा हो, तो, इस तरह ये है, 4 plus cause x, तो, हम देखे हैं, हमने लिखती है, 1 divided by 2 times 4 to the x plus, और फिर साथ multiply करना है, inside का derivative, inside का 4 plus cause, 4 का derivative 0, और cause का derivative minus sign, तो, ये हमने multiply कर देना, और ये 5, तो, ये original 5 का हो, as it is, आगे, तो, जब भी इस तरह एक situation हो, आप straight हो, उसको लिख दे, 1 over 2 times, जो भी यहाँ पे हो, और साथ में multiply कर दे, यहाँ पे जो भी चीज़े, उसका derivative है, तो, इस simplified form है, जब भी आपके पास square root में function गिवन हो, उसका derivative लेना, जीओ f में आप, जी के अंदर f of x पुट कर दे, जी के अंदर f of x की भी लिए आपके पता है, आपके पता है, that is, 5 square root x, अब, जी के अंदर, जहां जहां x है, वहां पे, यह भी लिपुट कर दे, तो, 4 अपनी जगा पर exit is आगया, और cause अपनी जगा पर x की जगा भी हमने replace कर दे जी लिए अब इसका derivative लाना, तो, 4 का derivative जीरो आजाएगा, cause का derivative क्या आएगा, minus sign, टीक है, 5 square root x, और फिर inside वाले का derivative, तो, अभी आपका पता है कि यह आपके पास इस्ट विजन पा 1 over 2, इसको root x लिख दे, और यह 5 exit is आगया, question 5, focus on concept question, जा आपके पास, f of x गिवन है, 8, 3 and 5, f prime गिवन है, g गिवन है, g prime गिवन है, f prime at 3 आपने find out करने, और f of x आपको गिवन है, इसी तरह g prime at 3 find करने, और यह भी गिवन है, as a combination, composition of f and g, तो सबसे पहले तो आप इसका derivative ने, इसका derivative साथ, g prime, तो g x की जगह पर इसकी value पुट कर दे, 3, यहाँ पर भी 3, यहाँ पर भी 3, इसकी value, g of 3 की value, g of x at 3, कौन सी है यह, ठीक है, तो यह आज आएगा आपके पास, f prime at 5, और g prime at 3, 7 है, तो 7 आजए, अब f prime at 5, f prime at 5, यह है, वह आजए, minus 1 into 5, 7 is minus 7, g prime का formula, g of f of x है, तो उसका हम लेकते हैं, g prime of f of x into f prime of x, x के जगे उसकी value पुटकर दी, 3, 3, यह हमें अलर्ड ही पता है, f prime at 3 is minus 2, वह लिख दिया, और g prime, इसकी जगे पे इसकी value f at 3, f at 3 क्या है, 5 है, तो g prime at 5 हो जाएगा, g prime at 5 क्या है, g prime at 5 is 4, तो हम लिख दिया हाँ, मुल्टिक्लाइ कर दें, यह कर दिया answer, 6 में भी यही चीज है, you can figure that out, value पुटकर दिया, minus 1 की, इसकी value अलर्ड हमें गे बने, g prime at 1 is minus 3, और g minus 1, g at minus 1 is 2, तो हो इसमें पुटकर दिया, f prime at 2 is 4, तो हो values पुटकर दिया, calculate कर दिया, minus 1, minus 1, minus 1 पुटकर दिया, इसकी value हमें अलर्ड ही पता है, that is 3, तो हमें अलर्ड है, f at minus 1 is 3, so g prime at 3, and g prime at 3 is, sorry, f at minus 1, f at minus 1 is 2, and g at 2 is minus, g prime, g prime at 2 is minus 5, f at minus 5, you get the answer.